Hello friends and my dear students, welcome to our channel. मैं rajendra mandloi आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। आज का हमारा वीडियो है क्लास 10th English में पोएम है, फर्स्ट फ्लाइट जो हमारी क्लास 10th की इंग्लिश है, Amenda. Amenda एक जनरलाइजेशन है यहाँ पर, मतलब जो छोटे लड़के लड़कियाँ होते हैं उनको यहाँ पर Amenda कहा गया है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। Every child feels that she oblique he is controlled and instructed not to do one thing or another. प्रत्येक बच्चा यह महसूस करता है कि उसे, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, कि उसे नियंत्रित किया गया है या फिर निर्देशित किया गया है कि तुम ये मत करो या दूसरा काम करो, ये काम मत करो। You too may feel that your freedom is curtailed. यहाँ पर एक शब्द आया है कर्टेल्ड, इसका अर्थ होता है कम कर देना, ठीक है, रिड्यूस कर देना, जैसे फ्रीडम आज़ादी को कम कर देना। आप भी ऐसा महसूस कर सकते हैं कि आपकी भी आज़ादी जो है वो कर्टेल्ड है। Write down some of things you want to do, उन चीज़ों को लिखिए जो आप करना चाहते हैं, but your parents oblique elders do not allow to you, परंतु आपके पेरेंट्स, माता पिता और आपके बड़े उसको करने को अलाउ नहीं करते हैं। ऐसी चीज़ें नोट डाउन कीजिए। To read the poem aloud, कविता को ज़ोर से पढ़िए। फ्रॉम पेयर्स, जोड़े में, पेयर्स मतलब जोड़ा। ईच रीडिंग अल्टरनेट स्टैंडर स्टेंजास, स्टेंजास मतलब इसमें जो पद दिए गए हैं, जैसे ये पहला स्टेंजा हो गया, फिर दूसरा स्टेंजा हो गया, तो प्रत्येक स्टेंजा को पढ़ेंगे alternative. You are in for a surprise, और जब आप इसको पढ़ोगे तो आप सरप्राइज होगे। चलिए शुरुआत करते हैं। Don't bite your nails Amenda, Amenda अपने नाखून मत चबाओ। Don't haunch your soldier shoulder Amenda, अपने कंधों को झुकाकर मत बैठो। Stop that slouching and sit up straight Amenda, कंधे झुकाकर मत बैठो, सीधे बैठो Amenda. मतलब यहाँ पर Amenda को यहाँ पर निर्देशित किया जा रहा है, उसको कंट्रोल्ड किया जा रहा है कि ऐसा मत करो वैसा करो, जैसा कि हमने बिफोर you read में पढ़ा है। अब जब Amenda, यहाँ पर एक लड़की की संज्ञा दी गई है, वह सोचती है, किसके बारे में सोचती है? वो मरमेड के बारे में सोचती है जो कि एक जलपरी है। तो वह किस प्रकार से उस समुद्र में रहती है और मुझे यहाँ पर निर्देशित किया जा रहा है कि ऐसा करो वैसा मत करो। तो जो वह सोचती है, जैसी वो कल्पना करती है, जैसी फैंटेसी, जैसी इमेजिन इमेजिनेशन वो करती है, वो ब्रैकेट में दिया गया है। तो देखते हैं। There is languid emerald sea where the soul Inhabitant is me a mermaid drifting blissfully. वो कहती है कि एक रिलैक्स्ड, लैंग्विड का अर्थ होता है रिलैक्स्ड। इमराल्ड सी है, इमराल्ड सी इसको समुद्र को इमराल्ड सी इसलिए कहा गया है, इमराल्ड एक पत्थर होता है ग्रीन कलर का, वो उस समुद्र में है, समुद्र के तल में है, तो उससे उस इमराल्ड पत्थर के कारण समुद्र जो है वह हरे रंग का दिखाई देता है, वो रंग हरे रंग का दिखाई देता है, इसलिए उसको इमराल्ड सी कहा है। अब वहाँ पर क्या है, एक मरमेड है, मतलब एक जलपरी है जो कि ड्रिफ्टिंग ब्लिसफुली, मतलब ड्रिफ्टिंग का अर्थ होता है टू मूव स्लोली, मतलब धीरे धीरे अपनी इच्छा अनुसार वह तैरती है, मतलब उस पर कोई पाबंदी नहीं है, ऐसी वो कल्पना करती है। काश मैं मरमेड होती तो मैं ऐसे अपने हिसाब से अपना काम करती। फिर अगला स्टेंजा है, did you finish your homework Amanda, did you tidy your room Amanda, I thought I told you to clean your shoes Amanda. अब फिर से उसको कहा गया है कि क्या तुमने तुम्हारा होमवर्क पूरा कर लिया है, क्या तुमने अपना कमरा साफ कर लिया है। टाइडी का अर्थ होता है क्लीन और अनटाइडी मतलब होता है गंदा। I thought I told you to clean your shoes, मैंने सोचा कि मैंने तुम्हें कहा था कि अपने जूते साफ कर लेना Amenda. अब वह इतना सुनने के बाद वो उसके दिमाग में फिर नए थॉट आते हैं, नई फैंटेसी आती है, नई कल्पना आती है। तो वो क्या सोचती है, I am an orphan, मैं एक अनाथ हूँ। ऑर्फन मतलब अनाथ। रोमिंग द स्ट्रीट, गलियों में रोमिंग करती मतलब एमलेसली घूमती, रोम मतलब घूमना, aimlessly. I pattern soft dust with my haste bare feet, नंगे पैरों से धूल में मैं पैटर्न बनाती, ठीक है। द साइलेंस इज़ गोल्डन, और वहाँ जो शांति है वह सोने के समान है, गोल्डन है। द फ्रीडम इज़ स्वीट, और वह जो आज़ादी है वह कैसी है, मधुर है, ऐसी वो कल्पना करती है। Don't eat that chocolate Amanda, Amenda वो चॉकलेट नहीं खाना है। रिमेंबर योर एक्नी, एक्नी का अर्थ होता है मुहासे। Amenda, Amenda वो चॉकलेट नहीं खाना है, मुहासों को याद करो, तुम्हारे चेहरे पर मुहासे हो गए हैं। Will you please look at me when I am speaking to you Amanda, क्या तुम मेरी ओर देखोगी जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ। तो छोटे बच्चे क्या होते हैं कि जब उनको डांटा जाता है या उनसे कुछ कहा जाता है तो वह हमारी ओर नहीं देखते हैं। तो उसकी माँ यहाँ पर उसको कह रही है कि मेरी तरफ देखो जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ। फिर वह नई फैंटेसी अपने दिमाग में लाती है, नई कल्पना करती है। I am Rapunzel, I have not care, life in a tower is tranquil and rare. I will certainly never let down my bright hair. अब फिर वो रेपुंजल एक प्रिंसेस होती है, उसके बारे में सोचती है कि मैं रेपुंजल होती तो मैं ऐसा नहीं करती। यहाँ पर रेपुंजल है, टावर है और ब्राइट हेयर है, इनसे रिलेटेड एक स्टोरी है। यहाँ पर रेपुंजल एक राजकुमारी रहती हैं जिसको उसकी स्टेप मदर एक डायन एक टावर में कैद करके रखती हैं। जैसे यहाँ पर ये ग्राउंड है और यहाँ ऊपर एक टावर है, इस पर टावर बना हुआ, टावर पर एक रूम रहता है, उसमें वह उस रेपुंजल को रखती है। अब रेपुंजल क्या है, उसके बाल बहुत लंबे रहते हैं, इतने लंबे रहते हैं कि जब उस डायन को ऊपर जाना रहता है रेपुंजल के पास, तो वह नीचे से आवाज़ लगाती है। और रेपुंजल जो है, जिसकी उम्र लगभग सोलह वर्ष की इसमें बताई गई है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, एक स्कूल गर्ल टाइप की बताई गई है, वो क्या करती है कि अपने बालों को नीचे डाल देती है और उन बालों को पकड़कर ये डायन जो है ऊपर चली जाती है। और इसमें कोई ना तो खिड़कियाँ रहती हैं, माफ़ कीजिएगा खिड़की तो एक रहती है, ना तो इसमें सीढ़ियाँ रहती है और ना ही दरवाज़ा रहता है। ठीक है, तो ये यहाँ पर कह रही है I am Rapunzel, I have not a care, वहाँ मुझे किसी प्रकार की कोई परवाह नहीं रहती। Life in a tower is tranquil, मतलब उस टावर में जीवन जो है वो कैसा, ट्रैंक्विल मतलब होता है काम, शांत। I will not certainly never let down my bright hair, और मैं मेरे बालों को नीचे नहीं डालती। ठीक है, फिर उसकी माँ फिर उसे कहती है stop that sulking at once Amenda. इस सल्किंग का अर्थ होता है रूठ कर बैठना। जनरली हम मुंह फुलाकर जो बैठ जाते हैं उसको सल्किंग बोलते हैं। तो रूठ कर मत बैठो या मुंह फुलाकर मत बैठो। You are always so moody, तुम हमेशा मूडी रहती हो। मूडी मतलब अस्थिर मनोदशा वाला व्यक्ति जो रहता है उसको मूडी कहते हैं। Amenda, anyone would think that I nagged at you, हर कोई सोचेगा कि मैंने तुम्हें डांटा होगा। नेग्ड का अर्थ होता है स्कोल्ड, स्कोल्ड का अर्थ होता है डांटना, कि मैंने तुम्हें डांटा होगा Amenda. और यहाँ पर ग्लोसरी दी गई है, जैसे लैंग्वेज मतलब रिलैक्स्ड, ड्रिफ्टिंग मतलब मूविंग स्लोली, पैटर्न मतलब होता है मेक पैटर्न्स, ट्रैंक्विल मतलब काम। रॉबिन क्लेन ने इसको लिखा हुआ है। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास वीडियो को शेयर करें। पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, अच्छे से तैयारी करें। किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी रहे तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। Thank you very much for watching and take care of yourself. Thank you once again.